प्रवार का ग्यान किसका नफा नुकसा है संदर भी है कि भारती राजनीती में एक महत्वपुन किरदार है शरत पवार 1940 में जन्मी शरत पवार जीवन के 82 वसंद देख चुके है और अपनी राजनीतिक कुशलता के संदर में हमेशा लोगों को हत्परप करते हुआ है वाशक्स हैं जिसने कभी इंद्रा गांधी के दौर में कॉंग्रेसे बगावत की जिसने सोनिया गांधी के संदर में भी बगावत की और जिसके संदर में अभी भी पता नहीं चलता है कब वो किस के साथ है और कब किस के खिलाफ है तार्या मामला यह है कि संपूर विपक्ष एक जुट होने की कोशिश में है एक जुटता की एक कोशिश है नरिदमोधी के खिलाफ, नरिदमोधी की नीटियों के खिलाफ लेकि शर्थ पवार ने पिछले आठ दिन में ऐसे बयान दिये हैं जिससे एक जुटता की कोशिशों की हवा निकलती हुई दिखाई दे रही है तीन मुद्धे कौन से? एक सावर कर के मुद्धे पर? दूसरा अडानी के मुद्धे पर? और तीसरा प्रधामंदी की डिगरी के संदर में सावर कर को लेकर राहुल गान्दी जितने भी मुखरते कोल मिलाके शर्थ पवार ने बयान दे लिया बेफिजूल की बात है, सावर करके बलिजान के संदर में सवाल उठाने की कोई जरुती नहीं, उनका यूगदान था, पर आज के समय में ये सवाल उठाकर क्या हासिल कर लेगी कोगल, दो टूक लेजे में शर्ट पावार ने कह दिया दूरा मुद्धा अडानी के संदर में, अडानी खुल के गोतम अडानी के बचापन आ गए शर्ट पावाल ने सीधे तोर पर कह दिया, रिडेनबर की रिपोर्ट का अधर पर काएगा बावाल, फिर जेपीसी की मांग करने की जुरुत क्या है, जेपीसी में बहुमत सत्ता रूट दलका रहना है, क्या निकल जाएगा, पंदर सस उनके होंगे, साथ विपक्ष होंग वैसे भी सुप्रिम कोड ने जब कमेटी बना दी है, तो इसके बाद में किसी और मांग को करना बेफिजूल है, तीसरा मुद्दा, प्रधान मंतरी की डिगरी के संदर में अरविन केजरीवाल को हाई कोड में मुग की खानी पड़े है, हाई कोड ने ना केवल केजरीवाल शर्त पवार का कहना है, ये डिगरी के चक्कर में को पड़े है, देश की जनता ने जिसे चुना वो देश का पदान मंतरी अपना काम कर रहा है, जनता ने उसे दूसरी बार भी चुन लिया, इस समय मुद्दे भहते रहे है, महेंगाई को लेकर बात करो, बेरेज़गारी क किसानों की परिशानी को लेकर बात करो, ये डिगरी के संदर में ववाल पैदा करके असल मुद्दों से ध्यान बठकाने की यूर्त क्या है, अब सवाल ये है, ये वस्तुता विपक्ष मुद्दों से ध्यान बठका रहा है, या पवार का ये बयान विपक्ष के लक्ष को विपक्षी एक्ता मजबूत हो रही है, क्या नरेजन मोदी के खिला बाहुल बनाने की कोशिशों को बल मिल रहा है, या कुल मिलाकर विपक्षी एक्ता जो की गुबारे को प्लाने की कोशिश कर रही है, पवार बारी बारी से पिंचों हो रहे हैं और हवा निकाल दे रहे हैं हमारे साथ दिल्चस्प राजनीती चर्चा का हिस्सा बनने के लिए पाज खास बैमान मौझूद हैं उनसे आपका परिज़ा कराएं और भारती राजनीती के मौझूदा घट्टा कर पर कुछ दिल्चस्प तथे जानने की कोशिश करें उससे पहले समय है आज के विचारसूतर हमारा आज का विचारसूतर कमाल का है जो शरत मवार करते आए हैं उसी को व्यक्त करता है आज का विचारसूतर हमारा विचारसूतर यह कहता है कि politics is a game there are no permanent enemies and no permanent friends only permanent interests वाला राजनीती ये खेल है इसमें कोई स्थाई शत्रू नहीं होता और कोई स्थाई मित्र नहीं होता केवल स्थाई हित होते है William Clay मशूर अमेरिकी व्यफसाई फोड कमनी का अद्यक्ष जो रहे उन्होंने ये बात कही थी शरत पवार में जीवन काल में थाबित किया है वो कब किसके दोस्त हो जाते हैं और कब किसके दुश्मन उनके दाएं हाथ से बाएं हाथ को भी पता नहीं जाता है एक इतना तया है पवार के हित हमेशा सुरक्षिद रहे पवार हमेशा सफलता के शिखर पर दिखे और आज भी शरत पवार के संदर में लोग मानते हैं कि भले ही वो 82 साल के हो गए है पर आज भी कोई उनका मुकाबला कर पाए है ऐसा दूसरा राज निता नरिद मोजी के अलावाद दिखाई नहीं देता तो इस चीज़ों को अपनी जहन में रखते हैं पर अजि़न को परिशानी पैदा कर रहता बारतियराश्टरे कॉंग्रिस उसके प्रवक्ता के तरब हमारे साथ है और साथ ही हमारे साथ देश के जाने माने में वरिष्ट पदकार शेवण कर जीवी आप सबका स्वागत है चर्चा के शुरुवात उमा शंकर यादव जी से करेंगे और उनी से जानेंगे पवार पहले इंडिये का हिस्सा रहे फिर यूपिये का हिस्सा रहे पवार फिर कहीं और किसी का हिस्सा होने जा रहे हैं उसकी बुनियाद रख रहे हैं क्या कुछ कर रहे हैं थोड़े यलो जी, रोश्णी देंगे अपने निता के बयान के संदर में, चाह के आ रहे हैं आपके निता जी? देखे ऐसा है, देश के महान नेता, मान्ये सरत्परवार साहब एक महान हस्ती है, और राजनीत के प्रोधा हैं, उनसे लोगों को सिखनी चाहिए, सदन में कभी ऐसी बात नहीं बोलनी चाहिए, कि जिससे जन्ता के बीट में कोई गलस संदेश जाए, मान्ये सरत्परवार साहब ने जो भी कहा है, वो जन्ता के हित को लेकर कहा है, और हर चीज को राजनीति मुद्दा नहीं बनाना चाहिए, मेरा अपना जो मानना है, मुद्दे तमाम है, गरीबों के मुद्दे हैं, नौजवान के मुद्दे हैं, बेरोजगारी के मुद्द अदानी नहीं है कोई मुद्दा जो है आज जो जेपीसी है जब कोट ने जब पहर साफ सही कह रहे है कि अगर सदन का कोई सदस जेपीसी की जाज करेगा तो लोग छोटे-छोटे सराल खड़े करेंगे आजसे में कोट ने जो समिती बनाई है उसको मानना चाहिए यह अपना मानना है और देश के नेता मन्य सरत तवार साब को यह सब का योग नहीं करते हैं जिस पर लोग टिका टिपड़ी करें रही बात विपच की तो विपच हमारा मजबूत है मजबूत रहेगा विपच में क कोई गौतम अडानी के पक्ष में नहीं बोल रहा जिस बाजबा को कटगरे में खड़ा करने की कोशिश है उस बाजबा का नेता अभी गौतम अडानी के संदर में कोई दो-चार शदो बोलने के लिए था यार ने राहुल गांदी ने तो अपनी सहस्ता सक गवादी ऐसा उ होनी चाहिए पर आपके आधरनी जो नेता हैं आपकी शब्दों में जो देश के महान नेता हैं वो अडानी के समर्थन में बड़े कूटकर बयान दिये हैं खुलकर आए हैं और आज नहीं आये हैं उनकी एक पुरानी किताब आत्म कता है 2015 में आई थी उसके पन्नेविया सो देखें ऐसा है मानिय सरत्वार जी का रिष्टा किसी से कहीं कोई गावर नहीं है आपने एक देखा होगा कि जब मानिय नरंज मोदी जी प्रदान मंत्री बने थे और बांबे के आटो डेडियम का जो उठगाटन होना था मानिय प्रदान मंत्री जी ने ही किया था वो भी राटपा के ही थे और मानिय प्रदान मंत्री जी ने एक सब्द कहा था कि हम लोगों को मानिय सरत्वार जी से सीख लेनी चाहिए तो हमारे नेता को किसी से कहीं गुरेज नहीं है हमारे नेता को नीती से विरोध है नेता से कोई विरोध नहीं है तो नेता से कोई विरोध न कि उद्धा ठागरे जी आडानी के संदर में काफी मुखर रहते हैं सावर करके मुद्दे पर तो आपके साथ रहते हैं इस कुशलता के संदर में इस राजनीती घटना के संदर में कुछ रोश्नी मताएगे किया लगता आपको पावार के बयान विपक्षी एकता की जड़ों में खाठ डाल रहे हैं पानी डाल रहे हैं या मठा डाल रहे हैं क्या मैहसस कर रहें कि emo Çünkü dut देखिए आ sowie अब शजित कर घिने करें हुद्दे पर उन्हों ने स्पर्ष्ट एक बिस पास्ट यह लेकिन आभी में आपको बता रहा हूं कि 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 यह और डानी पे उन्होंने अडानी की बाद खुल के आ गई है लेकिन अडानी का मुद्दा 19 पार्टियों की जेपीसी की मांग और चूचे ना तो बहुत बहुत ही मुखर है कि जेपीसी की मांग हो और मेरे कैसे NCP पक्षय ने भी कहा है कि जेपीसी की मांग हो अब बीजेपी को थोड़ी आसा की किरन लगी है लेकिन हमने हमारा सब सेटल कर लिया है सावर करके मामले में भी चरटपवार जी ने ही राजी राहुल जी को समझाया और वो मीटिंग भी हो गई अब अडानी जी के बारे में उनके परसनल विचार है लेकिन अडानी जी यह कोई के चुनाओं का बहुत बड़ा हो चुके है अगर किशोर तिवारी जी की बात को गंभीरता से ले किशोर तिवारी जी की बात को गंभीरता से ले या शर्टपवार की बात को गंभीरता से ले 80 साल के शरत बवार यह बोल रहे हैं अडानी कोई मुद्दा नहीं है इस फालतू चीजों में समय खराब करने की जुरूट नहीं है कहा मोदी जी के पीछे बढ़े रहते हो आजानी के पीछे पढ़े रहते हो बात करो महंगाई पर बात करो बेरुजगारी पे, बात करो किसानों की बदाहली पे, आप करो अडानी मुद्दा होगा है, 2024 में किरकरी होने वाली है, आप ही बताओ, किसे कम बिड़ता से लें हम लोग, पवार खाप को या आपको? मेरे को, ने निपवार चब तो हमारे श्रद्देय नेता है, लेकिन एक बात मैं बताओ, भार्ती के राजनीती के अंदर, आप इको तू जी का लो या वोफोर्च का लो, अडानी ये मुद्दा किरकीरी मोधी जी की हो गई है, अडानी जी ने तो अडानी जी ने तो अपने जाजात के 70% गमा दिया इनके लपड़े में, लेकिन अडानी जी को भाई बहुत फायदा पोचाया, अडानी जी को देश के पूरे पूरे इंफास्टर के पोजेक्ट में ले आए, देश के अंदर LIC और SBI का पैसा दे दिया, अडानी जी ने देश के रेगुलेटर और द देश के कानून का उलंगन किया, यह बात तो गाहों तक पहुझ गई है, दूसरी एक बात थी, जिस पर शरत्पवार जी बोले कि मोधी जी की जो डिगरी है, वो डिगरी फरजी है, आप ये मामला, भाई केजरिवाल जी ने उठाया, और वो तो आपने बोला भी कि उनको क अरे ये सब ठीक है किशोड़ जी, आप तो ये बताओ, पवार साब ऐसा क्यो करते हैं, जिक अडानी को लेकर उननेत दल विपक्ष के एक साथ आवाज बुलंद कर रहे हैं, पवार साब ने अपनी अलग दुन्द भी बजाई है, पेकार है, जब डिगरी को लेकर माहोल ब करते हैं, किशोड़ जी, इसके विशे में बताइए ना, देश क्या मैजू कर, हम इस पे बात नहीं कर रहे हैं, पवार साब ऐसा क्यो कर रहे हैं, अभी तो ये समझना जाते हैं, आप उनके निकट साथी रहे हैं, आपके सहयों की दल हैं, आप तो समझ रहे होंगे, क्यों इनिस पार्टियां हैं, अपी-अपी मुद्धों पे रहे हैं, आप इतना सावर कर को मानते हैं, रहूल जी बार बार वही बात करते हैं, तो मैं आप एक बात करूँगा, अभी उन्होंने उनकी व्यक्तिकत रहे रख दी, उनकी जो पार्टी हैं, एन्सीपी, वो की मांग के साथ है, तो शर्त पवार की हैसियत ऐसी हो गई अपने पार्टी में, परमुख होते हुए भी, को उनकी राए के कोई मायने नहीं है, पवार की राए अलग रहेगी, पर NCP जो है JPC की मांग के साथ रहेगी, ऐसा शिवसेना के प्रवक्ता का कहना है, पूछी ले पारा उठाय हुए मुद्दों के संदर में, सामने वाली पार्टी के साथ खड़ा दिखाई दे रहा है, ऐसा आपके साथ क्यों हो रहा है, हाँ समझभा रहे हैं क्या, लेकिन आपकी तारीक में सरत पवार से बरिष्ट नेता कोई दूसरा नहीं है, सरत पवार जी, सरत सरत पवार जी की बात कार सके, सरत पवार जी का एक चीज यह है कि अडानी जी उनके बहुत पुराने मिस रहे हैं, अगर आप लोगों को पता है, अगर आप लोगों को पता है, अगर आप लोगों को पता नहीं है, लेकिन खास करके जेपी सी के बारे में जो सरत पवार जी ने कहा है तो टेक्नीकली यहां समझ भी वैटे हूँ हैं वो तो हम लोह वह बात हैं तो बता जो है जो है जिट को हैं यह अगर आधा मेशरी समझ के बारे में यह समय कोड्स का कमेटी बदें बारे में बात कर रहे है業िए तो इसको इस फुरू घलत तो है नहीं अगर सुप्रीम कोर्ट की कमेटी बनती है और अगर वो जाग पर अड़िये देश की संसद नहीं चली इस मुद्दे पर तो आप ही बताइए पवार सही या उन्निस विपक्षी दल सही बात यह है कि सरत तौर जी ने जो कहा वह बड़ी एक टेक्निकली चीज है उस टेक्निकली चीज को अगर आप समझ लेंगे तो यह बहस खोड़ा और मुझे को समझना यह उन्निस दल जो है उन्निस दल के जो बड़े नेता है तकरीबन सभा सो डेर सो दो सो सांसद हैं उनकी अखल नहीं है यानि आप यह बता रहे हैं कि आपके राहुल गांदी जो अड़े हुए थे जे पीजी बनाओ जैराम रमिश अभी भी भी बोल रहा है हम अभी भी जे पीजी चाहते हैं इन सब में अकल की कमी है जो समझ शरत बवार जी के पास है वो समझ और किसी नेता के अपास नहीं उन्होंने बता दिया तकनी की पहलो इसलिए अब उम्मीद करें कि विपक्ष जे पीजी की मां को छोड़ देगा क्योंकि आप ही बता रहे हैं कि शरत बवार ने बहुत सही बात कही है मैंने यह नहीं कर आज जहीं बताया जिसमें अगर आप मेरी बात समझ रहे हो नहीं कि पहले सवर्ट पवार बी जो है अधादी जी के मित्र हुआ करते थे और मित्र होंगे दिने क्योंकि राज मीद में और कार्पुरर्ट की मित्रता दो जग जाए है इस तो को यहां कोई है लेकिन सुप्रीम गोड में जो क्मेटी बनाई है वह कि जांच के लिए बनी हो कमेटी रिपोर्ड ले बनी है और हो जिस प्रकार से विप नहीं लेकिन अभी तक सब्सक्राइब करने किसी कोई रियक्त तो नहीं किया यह तो कि पर वोगता है यह शरत पवार के प्रवक्ता हैं आप शरत पवार पर करें यह शरत पवार का समर्दन करें एक तरह बतारें आपको पता रही है मोदी जी से पहले जो मितरता रही है गौतम अडानी की वो पवाड साब से रही है तो इसका तो आश्य समझ में आता है पुरानी मितरता का निर्वन कर रहे है दूसरी तरह आप हमें ये भी समझाने की कोई कर रहे है नजगे देखे JP से जादा कारगर चीज सूप्रीम कोट के दो राना कोई कमेटी बनाई जाए उस से जाओ झो तो वो जादा कारगर हो तो क्या है मैं समझे नहीं पारा और मैं नहीं नहीं पारारा तो मैं मुन्हें होगी दर्शक भी नहीं समझ पा रहे होंगे क्या वस्तुता आप कहना क्या जा रहे हैं सवाल बहुत इसपश्ट है तरीज साव आप से उसका उत्तर मिले तो मैं प्रेमर केश पांडेजी के पास चलूँ पवार जी का बयान के आप साथ हैं या पवार जी के बयान के आप खि किया रहे हैं? तो मुझे लगता है कि एसाइटी जेपीसी से बेहतर होगी गई गई बात इसमें विपच्च क्या कह रहा है यह बात तो पूरी तरीके से विपच्चि लोगी पहला रहा है ना कांगेस पार्टी ने या राहूल गांदी ने या किसी ने उसमें कोई बयान दोनी दिया है और तो वो क्या हतरा है कि अमाल की बात गारे तिर्वेजी साब जैराम रवेश ने बाकाइदा बयान दिये हुआ है कि पवार साब क्या बोल रहे हैं जो अभी भी जेपीसी की मांग कर रहे हैं इस नतीज़ पहुंचे आपको कोई एतरास तो नहीं ने हमारे संदर में ने आप कांगेस पालिटी या विपन्च का एक लच्छ है और मोदी जी तो इस बारे में बोली नहीं रहे हैं यहां तक कि भाजपा जी जेपीसी के बारे में संसंत का पिछले दिनों जो हस हुआ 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 हम समने अच्छी तरीके से देखा हुआ है सवाल इस बात का है कि एक जा सकते हैं कि संत्रवार जी की राजनिती कैसी रही है रहे गई बात हमारे हमारी हमारी किपणी की तो हम संत्रवार जी के बारे में क्या कित्पणी के रहे हैं हम तो यह देख रहे हैं कि आप बार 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 कि राजनिती को आप जानते हैं जानते हैं हम तो आपकी राजनिती क इन मोजूध परेद सुख्त, कितना आनननत महसूस कर। हमारा सुवल था ऺजो उत्तर मिलता दिखरा है। ऐसे नफशी तो आपको कभी उम्मीद नहीं रही होगी यह ऐसा नफशी उम्मीद के साथ में आप पवार जी को एतना संभार दिये रहते हैं। देखिए जहां तक विपक्ची एक्ता की बात है विपक्ची एक्ता जिस विशे को उठा रही है जे पीसी की पहली बात तो सभा में कोई ऐसा विशे आया नहीं विशे के लाने के लिए जो एथेंटिसिटी होनी चाहिए कोई ऐसे डॉकुमेंट्स कोई ऐसे चीज एक हिंडनबर्ग की रिपोर्ट और रिपोर्ट के अधार पर किसी कमपनी का सेयर गिरना ये अपनी कमपनी और उसका उसका मामला है कहीं सरकार के इन्वाल्मेंट या सरकार के फेलोर का कोई भी जिक्र किसी भी दल के लोगों ने नहीं किया एक चलता फिरता रिमार्क सब ने मार्क पास किया है जहां तक सारे दल सुप्रीम कोट गया और सुप्रीम कोट ने जजों की कमेटी बनाई और मेरे खाल से छे सदसी कमेटी है और सेवी को भी उन्ने गाह की जाच करें और सेवी भी अपने तरब से कर रही है कि अगर कोई regulatory commission के द्वारा कोई गरबड़ी हुई है तो उसको करने का बीजेपी का भी पशब्र बहुत इसक्षट है कि कोई भी company कही पर भी अपने नियम कायदों के अनुरुप कारे करती है तो ठीक और अगर नियम कायदों के विरुद्ध कारे करती है तो सरकार का जो भी नियम कायद है उसके ताहत कारवाई हो अब रही बात जो मुद्दे उठाये गए जिन लोगों के द्वारा सबके अपने-अपने अलग-अलग राजनेतिक कारण है रावल गांदी जी की सदस्ता कोर्ट ने खतम की उनको ये लगता है कि पूरे कॉंग्रेज को लगता है अब अब दल्ला है तो उनको अपना एक पॉलिट का लेता आप पार्टी का अभी सराव वाले गोटाले में तो केजरिवाल जी बहुत चतुरही से उन्होंने बिधान सबा का दुर्पयोग कि कि विधान सबा में सारे चीज़ें बोल डाली क्योंकि वहाँ पर उनको प्रिविलेज मिला हुआ है जो वो बोलेंगे वो छपेगा भी और उन पर कारवाई भी नहीं होगी चुकि अध्यक्ज भी उनका था इसलिए जो चीज है नहीं उसके बारे में लाकर के संकल्प का और ये बात सही है कि जिसको 130 करोड जनता ने एक बार ने दो बार अपना समर्थन दिया है बहुत सारी चीजों को उठा रहे हैं किताब पड़े लिखे हैं उनसे भी बहुत पड़े लिखे ले राजनेता में तो केजरिवाल जो बोल रहे हैं तो क्या केजरिवाल की पाटी को सिर्फ आई एरस आई पीएस आई एस लोग ओर दे क्या पड़े वियती यह हो जाएगा फिर तो बहुत सारे लोगों कहां कहां जाएगा मुद्दा वहाँ पर है शरत पवार जीने जो बेसिक बात कही है वो बिलकुल सही है कि जेपी सी से बहतर हो है और वो अनभवी है और अपने अनुसार राजनीत को तोड़ाने की लिए अपने अनुसार यह बताईए कि जो बयान शरत पवार का है यह वस्तुता किसकी मदद के लिए है भाजबा और बोदी जी की मदद के लिए है गौतम अडानी की मदद के लिए है या विपक्षियों को किस रस्ते पर चलना चाहिए इसकी दृष्टि से एक अनुभवी चरवान राजनेतिक के मानते हैं तो देखें मुझे लगता है कि सरत पवार जी जितने भी अब भाजपा की दृष्ट से हम अलग सोच रखते हुए भी कि जितने भी अभी विपक्ष के राजनेतिक दल के नेता हैं उनमें सबसे अनुववी हैं और उन्होंने जो बयान दिया है वो बिपक्ष को भी कि भी बिपक्ष को जनताक से जुड़े मुद्दे के साथ ही अदी हो जाते हैं तो साइभा सरकार के खिलाब कहीं खड़े भी हो सकते हैं जे आज मोदी जी की जो integrity है मोदी जी के जो उनकी नियात और उनकी महनत उनके सामर्त उस पर अगर कोई भी ब अब बाहर हो गए है तो भी अब वो अपने अपने कारणों से जी आरजे डी नितीज कुमार मतलब सब जो इंटेग्रीटी वाले हैं अपने इनकी इंटेग्रीटी पे जिसकी डाउट है वो सब जा रहे हैं सरत पवार जी को जिनको ये सारे दल जब उद्धव ठाकरे जी के साथ मिलके सरकार बनाया थे रातो रातो उनकिया तो उन्हें सबसे बड़े चानक के हैं तो निश्चित तोर पे उनका जो अनुभाव है मैं समझता हूँ कि विपक्ष के साथ हो खड़े भी हैं और विपक्ष के नेताओं को सीख भी दे रहे हैं कि तुम गलत बुद्धों पे जाओगे तो तुम जिस 24 के बारे में सोच रहे हो वहां तक तो पहुंचना भी दू हो जाओगे तो कुल मिलाकर विपक्ष को सीख दे रहे हैं शरत पवार ऐसा हमको समझा रहे हैं प्रिम्रकाश पांडे जी मामला दिल्चस्प है तो आप शवण जी के पास रूख करने का समय आगया मेरा शवण जी आपको भी बताए हैं पवार अपना बला कर रहे हैं अड तो समझ गए होंगे किस-किस का बहला कर रहे हैं तो थोड़ा आपका नजरिया साजा हो शरत पवार जैसे अनुभवी राजितिकी के संदर में सब बोल रहे हैं बहुत यूद अनुभवी राजनेता हैं क्या बोल रहा हैं उनका अनुभव हिमाईशी जी मेरा थोड़ा सा मैं भी मती ब्रह्म में हूँ और ये कॉंग्रेस के प्रवक्ता साब ने तो और ज्यादा मुझे कंश्यूज कर दिया है कि कॉंग्रेस का प्रवक्ता भी इस तरह से बात कर सकता है मतलब बहुत ही अद्भूत बात है कि वो क्या बात कर रहे हैं शिव सेना के भी और न्सीपी के भी लोग परिशान होंगे कि कॉंग्रेस असल में क्या चाहती है मैं तो खेर हूँ ही परिशान कि मुझे क्या कहना से देखें मेरा ऐसा मानना है हिवानशु जी कि शरत पवार ने देश का बहुत बड़ा भला किया है उन्होंने विपक्ष का बहुत बड़ा भला किया है वो भला यू किया है कि जो अदानी का मामला था और जो डिगरी का मामला था प्रजान मंतरी की वो गुम होता जा रहा था खतम होता जा जा रहा था उसको फिर से वो मेदान में ले आए शरत पवार से किसी ने पूछा नहीं था कि आप डिगरी के बारे में कुछ बोलिए और न अजीत पवार से किसी ने कहा था कि आप EVM के बारे में बोलिए शरत पवार ने क्या किया कि जनता को ये मुद्दा दे दिया कि प्रधान मंतरी की डिगरी फरजी है क्योंकि वो किरए कि degree का क्या होता है डिरी के बारे में को बात उठानी चाहिए तो ये जो और दूसरा ये कि शरत पुवार ने देखिए जो 19 पक्षि दलें वो तो शरत पुवार की तोई बात मानने वाले हैं यह दो शरत कवार को मानते हैं ओ यह उन्निस सो निन्नियान्वे में शरत पवार ने कॉंग्रेस छोड़ी थी ये कहकर कि सोनिया गांदी के विपक्षी मूल का मुद्दा बना कर और दो हलार चौदा से दो हलार चार से चौदा तक वो केंजरी मंत्री भी रहे जिसकी की चेर परसन यूपिय की सोनिया गांदी थी नगालेंड के अभी विधान सवा चुना हुएं वहां सात लोग चुनके आएं उनकी पार्टी के उन्होंने सातों को कह दिया कि तुम बीजेपी में शामिल हो जाओं ये मार्चेंड की बात है शरत पवार की राजनीतिय को समझना बहुत मुश्किल है और ये समझना भी मुश्किल है कि वो आदानी को बचा रहे हैं कि प्यम को बचा रहे हैं उपर से ये लग रहा है कि वो PM को बचा रहे हैं जब वो JPC की मांग का विरोध करते हैं तो लगता है अदानी को बचा रहे हैं जब वो डिगरी की मांग का विरोध करते हैं तो लगता है PM को बचा रहे हैं मामला यह है कि 2024 के महत्पून चुनाओं के पहले पावार साब ने अपने आपको एक्सपोज कर दिया है और जो महरास विकास अगाडी है उसके लिए भी उन्होंने इस्पष्ट कर दिया है कि उन पर कितना भरोसा किया जा सकता है देखिए अधानी जी के साथ उनके संबंदों का ज्यूरा अगर पढ़ना हो तो उनकी आत्मकता पढ़ लीजे मराटी वाली जे उसमें बता देंगे कि बारा मती में कब अधानी गए थे एमदाबाद के घर में शेवत पवार कितनी बार गए हैं सर्मल पवर के शेतर में अधानी को लाने का शेवत पवार साथ को है वो ट्रेन में कैसे सफर करते थे कितना संगर्श करते हैं सारा बता देंगे यह जो हमारे शिवारी जी ने कहा कि अधानी जी के साथ तो उनके पुराने संबने हैं काफी पुराने हैं वो तो हैं उनके पुराने संबन उसमें कोई दोमत नहीं है दिक्कत क्या है कि 19 दलों की जो गड़बंदन बन रहा था ये शरत पवार चाहते तो उस 19 दलों के गड़बंदन की बैठक बुला कर उसमें बोल सकते थे कि आप लोगों को जेपीसी की मांग छोड़ देना चाहिए मैं आपके साथ नहीं हूँ या जब वो हला मचाके संसत का टाइम बर्बाद कर रहे थे तब वो कह देते कि हमारी पार्टी आपके साथ नहीं है जब संसत का सत्र समात्त हो गया तब वो उस चैनल पे गए जो अडानी ने खरीज लिया है उस चैनल के डारेक्टर ने संपाज़क ने नहीं डारेक्टर ने उनसे सवाल पूछा जे पी सी पर तब भी उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं इसका जवाब यहां नहीं दूँगा मुझे जो भी कहना है अपने विपक्षी दलों से बात करके उनको कहूँगा तातकालिक रूप से ये लग सकता है इहमान्शु जी कि उन्होंने विपक्षी एक्टा में बहुत बड़ा विपक्षी एक्टा को बहुत बड़ा नुकसान किया है ये वो लग भी रहा है तो विपक्षी एक्टा को तो कॉंग्रेस से गई गुलाम ने भी आजाद भी कर रहे हैं जोती रजित्ती भी कर रहे हैं हैमन्त विश्वास सर्मा भी कर रहे हैं तो शरत पवार के करने से भी कोई बहुत ज़्यादा राहूल गांदी की की मुहिम पर या उनके आंदोलन पर या उनकी मांग पर कोई फरक पड़ेगा नी और जहराम रमेश भी बोल चुके हैं कि जेपीसी के मांग उनकी बनी रहेगी क्योंकि जेपीसी की मांग इसलिए बनी रहेगी कि जेपीसी को ये अधिकार है कि वो चाहे जिसको बोला सके जाहे जिससे पूछताच कर सके चाहे जहां से वो डॉक्यूमेंट्स प्राप्त कर सके और सरकार से पूरी के पूरे डॉक्यूमेंट्स की मां कर सकती है तो जे पी सी के मांग तो खेर संसदी प्रजातनतर में सबसे बड़ी मांग है और वो उस पर कायम रहें अब शरत पवार ने जो कहा उसका क्या फरक पड़ेगा मेरा ऐसा मानना है कि शरत पवार के कहे का कोई फरक नहीं पड़ेगा शरत पवार के कहे का सिर्व इतना फरक पड़ेगा कि जैसे भिष्व में पिता में थे वो कोरों की तरफ से लड़ रहे थे और आखिर में जब हार गए कोरों और उनको मारने का वक्त आया तो वो उन्होंने ही मंतर बताया कि मुझे आप कैसे मार सकते हैं अर्जुन जब उनक किसे प्राप्त होगी तो राजनीति के भिष्व पिताम जो है वो शरत पवार है वो लड़ाई कोरों की तरफ से लड़ते हैं और उनको मारने का जो मंतर है वो पांड़ूों को बताते हैं वो इसलिए शरत पवार की बात पर कोई बहुत ज्यादा प्रदान मंतर नहीं एक जटके में आज इस कारकम में आपने भारदी जन्ता पारटी और मोदी जी को जो पांडव के तोर पर संगया दी है पूरा देश हचम मित रहिए श्वड़ी आपकी इतने दिनों से मुखर तोर पा घालोचना के सर और आज दी गई उपमा बड़ा विरुदावाद हो गया पावार ने इतना हिला दिया पावार ने इतना परिशार कर दिया हम जानने जारों कितना नफा कितना नुटसान तो नफा तो सीधे दोर पर भाजबा किससे मारा है शवड़ी जी बता रहे है को और में ये कॉंग्रेस और उन्दी से बख्षी दिल पांडव सामने है क्या क ये आप बता रहे हैं क्या तो वो वो ये जो विपक्षी पांडव है ये ये शरत पोवार का फायदा पूरा लेगा ये क्या है जो महाबारत हुई थी श्रवण जी वो हुई थी द्वापर में ये कल्यूक का दोर है क्या आप ऐसा महसूस तो नहीं कर रहे है कि भीश में पिता मा उस दोर में थोड़े निलिप्त किस्म के व्यक्ती थे तो उन्होंने अपनी मित्नियू को करने में संकोच नहीं किया ये आधुनिक भीश में पिता मा है इतनी आसानी से खतम नहीं होना जाते है ऐसा तो नहीं कि बीच महावारत में दल परिवर्तन का मन आ गया हो कि कौरों से बहुत लड़ लिये अब पांड़ों की और से लड़ लेते हैं तो कुल मिलाकर 2024 जब यूपिये के साथ रह लिये उससे पहले अंडिये के साथ रह लिये तो फिर एक बार अंडिये का होली आ जाए क्या कहते है श्रवण जी ऐसी कोई च्छा तो नहीं जा गई पावार जी की शरत पावार की प्रदिश्टा यह है कि वो सभी के साथ रहते हैं और किसी के साथ नहीं रहते हैं जे ऐसा है मतलब वो आप महराश की politics में उनको देखें तो आप पाएंगे कि वो किस तरह से बाजियां पलटते हैं और बाजियां बनाते हैं कि महराश विकास अगारी भी उनके ही बनाया हुआ है और उसको तोड़ने का काम भी वही करेंगे इसलिए कोई उनके काम में कोई मत तो आप उनके किये के प्रति आप कोई प्रमानिक्ता से नहीं कह सकते कि वो क्या करने वाले है तो श्रवड जी ने कुलमिला करें बता दिया कि हाल फिलाल पवार ने जो कुछ भी किया है उससे देश का भला हो जाए विपक हेग्जूट हो जाए अलग बात है पवार ये मन श्रवन्जी बहुत सीडियर है श्रवन जी ने एक बात अच्छी बोली कि आडानी का मतलत थोड़ा वैक फुट पे जाने में था अभी अभी संसत जो गणबढ हो रही थी तो वो संसत भी अभी वो चली गई तो फिर से अडानी पे शब लोग बात करने लगे और निखर के आ सोगुसें सेना निखर के आ गई और यहां आप कि अिसी अपना स्टियर करेगी दूसरी बात है CM कैसा है सुचूता वाले है निती वाले है बटाचार के खिराप वाले है लेकिन भाचप के सेकंड टर्म में आडानी को बहुत कुछ दिया गया और आडानी जी ने बहुत कुछ चुना लगाया और आडानी जी के वज़े से बटाचार हुआ ये मेसेज तो जा रहा है देखो तूजी आप तूजी ले लो या गोपोर्स ले लो ये कोई देश के बड़े मसले नहीं थे उसमें कुछ निकला भी नहीं था लेकिन सरकारे बदल गई थी आप समझ लो सरकार की छबी और सरकार की किरकिरी जादा हो रही है कुछ नहीं निकला आप ही बता रहे हो दो बार चड़ गई तो आम आनों तीसरी बार भी चड़ जाएगी तो फिर जाके इस काहवत क्या होगा काहवत बर जाएगी काट की हांडी बार बार चड़ती है नए बच्चों को अब हम यही पढ़ाएंगे देखो तीन-तीन बार सरक याल के बाद जब लोगों ने बदला, तो मानवहन जी का ता हा प्र्फार्मास देखा गया था, वैसे ही मोदी जी का भी सारा प्रफार्मास देखा जाएगा। मोधी जी ने बड़े बड़े रोजी पिक्चर क्रियेट किये चाथी ठोक ठोक के बोलते हैं लेकिन वैसे एक्चोली पोजिशन नहीं है तो मोधी जी को इनकामी का तो उनको बड़ा बैठे गई फटका लेकिन मुद्दा तो विपच को एक आने का है जो आएंगे वो इक्री को नही बताएंगे प्राइम इनस्टर डिरी भी परजी बताते अनपड है तो अनपड कबूल नहीं करते आएं फ्रेमप्रकाज्ची कैसा है यह है आयता थोड़ी होता अटल जी का जमाना होता तो इस पर ही राजी नामा देते थे कि एंटायर पॉलिटिकल साइस का कोई डिक्री नहीं होता है या पॉब्लिक अधिकरी नहीं होता है मैंने गल्ती किये लेकिन यहां तो बता ही नहीं रहे और विपाक्ष मांग क्या रहा है कि कहां से पास हुए आ आपके इस देश की नहीं की वेवस्ता पे कोई आस्ता नहीं है क्या हाई कोर्ट ने जुर्माना लगा दिया मांग करने के संदर में 25 जार रुपे का फटका बैठ गया मानने है दिल्ली के मुख्यमंद्री को आप भी अपने पर लगवाना चाहते हो क्या अभी जुर्माना लगा ना 25 जार किशोर जी दूसरा आप से जानना चाहता हूँ एक सवाल और लूँगा फिर आगे बढ़ूँगा आपने बताया कि देखो मुद्दे को सामने ला दिया तो आप मान रहो कि पवार जी गए तो गोता बढ़ानी की मदद करने थे करा नुकसान दी है ऐसे दो उससे तो दुश्मन वले को आप ही बता रहे हो कि मुद्दा कुछ पीछे हड़ गया था श्रवन जी भी बोल रहे थे मुद्दा मुखर होकर सामने आ गया फिर से क्या बोलते हैं बहुत नुखसान कर दी है पावार जी नाडानी का अरे नहीं गोताम अडानी तो सभी पार जबाव एक लिए कर रहे होगे तो कर रहे होगे बीजेपी को तो वो ताथ चोड़ देंगे पांडे जी आपके दाद अब नहीं रहेंगे महारा एक्ट सरकार गिराने कोई काम आए हूँ तो खुल मिलागे कि शोड़ जी तो इस नतीजे के साथ में है मैं रहे को जाना तो है ओमा शंकर यादव जी के पास लेकर जो कुछ टिपणिया की है शरत पवार ने तो हमारे विदान पूरिश के संग्या वाले प्रेम्रकार पांडे जी बैठे है पास साल विदान सा पासला वरही है सत्ता रूड दल का बहूमत रहता है 21 सदस्य होने 15 सत्ता रूड दल के होने 6 लो क्या कर लेगे तो वाकि ऐसी बेफिजूल के होती है जेपीसी सत्ता रूड दल के हस्तिशेब से सब कुछ होता है और यह 19 विपक्षी दल ना समझ है इनको अखली नहीं है ज कहते हैं पंडी पवारी के साथ हैं नहीं नहीं जेपीसी का जहां तक इंपोर्टेंस की बात है तो जेपीसी की अपनी अलग संसधी परंपरा में संसधी परिक्रिया में सबसे उच्छतम कोई भी अगर जांस कमेटी है तो वो जेपीसी है किसी भी सर्धन की सबसे उची समी और उसको सरवाधेकार प्राप्त है उसको सेमी जुडिसियरी पावर्स भी है तो इसलिए उस कमेटी के बारे में तो नहीं कहा जा सकता जहां तक ओ राजनैतिक दलों के मतों के विवाजन की बात है तो जेपीसी का जो गठन होता है वह हर दल का जितना समानुपातिक रूप स सदन में दल की सदस्ता रहती है उसके अनुशार जो है उसका गठन होता है यह उन्होंने सही कहा है कि सदस्यों की जो संख्या रहती है वो उसमें सदन में सदस्यों की सदस्संख्या के समानुपात में रहती है लेकिन जेपीसी के अपने इंपोर्टेंस के अलग बात है ले के फेल्वर्स के सदन में कागज प्रस्तुत हुए थे बीपी सिंग स्वैम राजी गांदी जी के सरकार के वित्मंत्री थे वो स्वैम उन्होंने वहां पर उसमांग को उठाया और उन्होंने सदन कहा था ऐसी यहां पर कोई भी चीज नहीं हुई है यहां तक आप देखिए क जब बहस हुआ राजी सवा में और लोग सवा में और जब किसी पेपर को एथेंटरिस करने की बात कही गई तो सारे सदर से उसमें भड़क गए तो अब कॉंग्रेस हो या जितने भी विपक्षी दल हैं इनका असल में वैचारिक रूप से और देश की राजनेतिक समझ के रूत में कहीं नहीं है सब को प्राइम मिनिस्टर बनना है और सब चुकि भरस्टाचार के खिलाब प्रदानमंत्री जी ने जो मुहीम छेडा है और उसमें एक कहा जाए तो अधिकतर दल के नेता जो सब किसी ने किसी अगर देखेंगे तो एक पारिवारिक पार्टी हो को कि लुद्धर कर्म ए बिष्टाचार के खिलाब लड़ रहे हैं तो या तो लोग लड़ रहे हैं या आपके साथ मिल रहे है नारा न रणे। बैतर रहे क्या लड़ेंगे। आपके पास ही हो लेते हैं। 퍼च्चे मनगार के तो नेताओं की एक लंबी फिरिस्त है जो आप से जानने का जो विशे है वो ये है, का आप ये बता रहे हैं, ये बोवोर्स के मसले में ऐसे पेपर थे, टूजी के संदर में भी कुछ कागस थे, यहाँ पर मसला यह है कि एक रिपोर्ट आती है, और उस रिपोर्ट का प्रभाव आम भारतिये के निवेश पर पड़ता है, आम भारतिये की जेब कड़ जाती है, बड़े पैमाने पर आम निवेशक का नुकसान होता है, तो जानना यह चाहते हैं प्रेम परकाश पांड़े जी, जिस सदन को आपने सुशोबित किया इतने वर्षों तक, उस सदन की जिम्मेदारी है किसके संदर में है, आम जनता कि हितों की रक्षा करने के लिए है, या आम जनता कि हितों की रक्षा छोड़ कर सदन कागज कागज चिलाएगा और अपनी सहूलियत के नुसरा फैसला लेगा है, क्या आम आदमी के हितों की रक्षा के संदर में सवाल उठ खड़ा हुआ, बड़े पैमाने पर निवेशको का कम समय में अभोत्वर किस्म का नुखसान हुआ क्या इसके मद्दे नजर सर्वोच जिस से अब बता रहें सर्वोच समीति है उसका गठन देश में ये भरुज़ा पैदा नहीं करता कि इस सरकार की पाड़द्रुस्टा के प्रती आस्ता है इस सरकार का दूद का दूद और पानी का पानी करने का प्रति भरोसा है इस सरकार के मंशा लोग के सामने सचलाने की है जिस समीति में आपका ऐसा जबर्दस भहुमत रहना है उस समीति का गठन करने के लिए आप तयार ने हुए क्यों नहीं देखिए मैंने पहले ही कहा कि आखिर सदन की कमेटी बनाना मतलब कोई बच्चों का खेल वाला बामला नहीं है तर एक विदेजी कंपनी ने कोई रिपोर्ट जारी गिया अब जहां तक आप कंपनियों की बात कर रहे हैं कंपनिया जो सेयर मार्केट में जा रही ह सेयर्स पब्लिक खरीती है कंपनियों की अपनी क्रेडिविल्टी के आधार पर उनके सेयर्स बढ़ते और घटते हैं निश्चित तोर पर जो हिंडेंबर्ग की रिपोर्ट आई उससे लोगों में जो आसंका हुई उससे उसके सेयर्स गिरे लेकिन सेयर्स गिरना और स्रकार के नियनतरन के और किसी एक्ट के कारण कोई अगर ऐसी चीज हुई है तो उसपर आप अगर कोई तथ्यात्वत बात रखेंगे तब सदन की VC कमेटी आती है आप ऐसे रिमार के वहलं में कुछ भी बात करते रहें, कुछ भी बोलते रहें, तो ये इस पर नहीं आदे को लागा, ठीक है, पैसे शेहर था, शेहर तो गिरता है, उट चड़ता है, गिर चड़ गया, तो इसके लिए जेपी सी बना दें क्या, प्रहिन प्रकाशी की तलील है, इसका उत्तर मुझे श शिरोमणी, देश के सबसे अनुभवी राजनेता, मौयूदा सरकार, देश के सबसे बड़े उद्योगपती, दोनों की भरपूर मदद करने के लिए तत्पर हैं, आपको अपना वविशे कितना उजल दिखाई दे रहा है, दोजार चौबिस में उम्मीद करें, कि NCP, NDA का हिस्सा बना हुआ दिखाई देगी, अटल के दोर की NCP एक बार फिर भाज़बा के साथ हम किदम होगी, उम्मीद करें कि आपके नेता जी, 2024 में मोदी जी के साथ सबाओं में दिखाई देंगे, कितना उल्लाव है आपको वविश्च को लेकर, कितना उस्सा है, हिमानसु जी अभी हमने आपको बताया कि मेरे नेता को, नेता से गुरेज नहीं, नेती से विरोध है, दूसरी बात, पवार साहम ने जो कहा, JPC या डिगरी एसम मुद्दा, एसम मुद्दा तो चलना की है, साथ हमें महागाई और बेमौसम की जो बारिस हुई, इस पर भी सदन में चर्चा ही होनी कही है, और जब चार सो रुपया सरंडर था, तब भात्यंता पार्टी के जो है, चूड़िया तूड़ी जाती थी, तो उस पर चर्चा होनी कही है थी, होनी कही है कि जब चार सो रुपया सरंडर था, तब बड़ी मादा जाता है, लेको इस से जब संसद चल रही थी, जब संसद का सत्र खतम हो गया, तो अब आपके नेता बोल रहे हैं, यह जेपीसी की मांग फीज़ूल थी, थोड़ा इसमें बताएंगे, संसद चलते समय, पवार साब के मुझे क्यों निकला, यह ग्यान अचानक कैसे प्राप्त हुआ? मेरी बात सुनिये, हमारे नेता महान नेता जो पवार साब है, ओच चौबिस के चौबिस घंटे के और राइनीत में ही मिले रहते हैं, राइनीति घ्यान को देते हैं, दूसरी बात यह है, कि जो हमने महागाई के मुझे पर जो मैं बोल रहा था, उसको आप गोर से सुनिये, आज मेरे देश का नौजवान कहां खड़ा है, रोट पे खड़ा है, इस पर सदन में चैटा होनी चाहिए थी, लेकिन बिपच्छ के लोगों को बोलने नहीं दिया गया है वहाँ पे, और देश की सबसे बड़ी राइनीति कम यह थी, कि कभी भी हमेसा बिपच्छ जब अस कित करती है सदन को, बात तो ठीक है रोट जादा जी लेकि पवार साब ने ऐसा बिलकुल भी बोला नहीं इंटर्व्यू में, पवार जी ने ऐसा बयान भी नहीं दिया, कि सत्ना पक्ष ने जो है सदन नहीं चलने दिया, एब उनकी टिपढ़ी नहीं आई, उनकी कि और तो नहीं जा रहे हो, कि श्रवणकर जी जाता दुपवी, पत्रकार आज ब्रहमित हो गया, नहीं, पहली चीज़तों मैं आप तो हमानुजी जी एस पस्तुरूं की, मैंने, अभी मैं कांग्रिस के प्रवक्ता पत्र नहीं, और मैं वापस चक्री पत्रगारिता में ल पत्रवा करता है, दूसरी बात यह है कि देश के अंदर जेसे आज ये बाज़पाजी के जो लोग कह रहे हैं, सिलेंडर 4500 का 1100 का हुआ, उसमें देश के करोडों लोग खरीद रहे है, लाखों लोग खरीद रहे है, क्या उनको पता नहीं महेंगा ही है, और दूसरी सबसे वड़ी बात यहां कि तिका कोई उतर दिया है कि मेरे आदानी से संवन्ध नहीं है संसम्ध में हो या बाहर हो या मन की बात में दूसरी चीज यह है कि जैसे कौरों DJ पत्ख आई या अपर कि भी नग को उ पर हैं प्आंडों लोग तो भेले धारन्मिक थे और तो आप से जानना यह चाहता हूं कि आप उस राम राज पे जाने चाहते हैं तो आप यह बताना चाहते हैं कि राम ने एक दम ठीक किया था एक दोबी ने टिपणी की और राम जी ने अपनी पत्नी को घर से निकाल दिया तो तरवेजी जी आप इसी विचार के साथ है ऐसे ही होना चाहिए अगर कोई आपकी पत्नी के संदर में एक टिपणी कर दे तो उसे घर के बाहर दिखा देना चाहिए इसी विचार के साथ है आ आप जेपीजी के संदर में पिछले चरड़ में जो कह रहे थे पावार जी एच्छी बात कह रहे हैं और अभी आप बोल रहे हैं कि जेपीजी क्यों नहीं कटी कर देते जिस बात को त्रिवेदी जी पानने के लिए थे यार ने जिस बात को बेफिजूल का बता रहे हैं शर् क्या होना जागी क्या नहीं होना जागी है? साइटी उसकी जाच करती है तो मुझे लगता है कि मुझे मेरा बख्तिकत मानना है मुझे लगता है कि बेहतर रिजल्ट जेपी सी से मिलेंगे उसमे बेहतर रिजल्ट जेपी से मिलेंगे वापस आगए तरविजी साथ अपनी बात पर आला कि उनका सवाल था बताई ये कैसी बात है राहूल गांदी मांग कर रहे हैं और मांग माननी रहे हैं पर मैं शरवण जी वापस आपके पास आना चाहता हूँ और जानना ये चाहता हूँ कि एक लडाई दोहजार चौबिस के संदर में चल रही है जमावट हो रही है एक तरफ नरेद रमोदी की विशाल का इच्छवी है और उसके पीचे खड़वी बाचपा है दूसरी तरफ विपक्षी दलों की जमावट है जो एक माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि इस सरकार और नेता की चलते देश रसातल की ओड़ जा रहा है ऐसे में पवार के ये कदम कि आपको नहीं लगता है आपने बले कह दिया विपक्षी मदद कर दी देश का बढ़ा बला कर दिया वस्तुत विपक्षी एक ताको नुकसान करने की दिशा में उन्होंने कदम बढ़ा दिया अब उनके कदम विपक्ष को नुकसान पहुँचा करने के लिए हिमान्शु जी देखिए मैं दो तीन बातें कहना चाहता हूं क्योंकि आपका काजिकम करी लाखों लोग देखते हैं जे और उस पर चर्चा करते हैं ये जो दो हजार चोवीस का साल है ये भारत के इतिहास के लिए और दुनिया के इतिहास के लिए सर्चे पांडे जी के नेता के रत को नहीं रोका गया तो ये देश वास्तों में रसातल में चला जाए और ये सारे विपक्षी दल के लोग भी जानते हैं और भाजपा के नेता भी जानते हैं मतलब वो विचारे बोलते नहीं है पर वो जानते हैं मन में कि देश किस तरब जा रहा बोफोर्स का मामला मैं इसलिए कह रहा हूँ हिमाचु जी मैं उसमें इंडियन एक्सप्रेस में काम करता था बोफोर्स का मामला स्वीडन में एक्सपोज हुआ था स्वीडिश अख़वारों ने किया था और पॉल्मे की असनलिप ता उसमें पाई गई थी हिंदू की चित्रा सुब्रिमन्यम उसको कवर कर रही थी अगर आप इंडियन एक्सप्रेस और हिंदू के उस समय के चीजों को देखें और रिपोर्टिंग को देखें तो आप पाएंगे कि भारत में भारत की पत्रकारिता ने कुछ नहीं किया था हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट है वो एक प्रामानिक डॉक्यूमेंट है अगर ये उसको अभी उसका खंडन अभी अडानी ने भी नहीं किया है कि ये जूटी है प्रधान मंत्री की प्रामानिक के फ्ल्रोर पर अगर वो कह देते कि हमने हमारे वित्त मंत्रालेने हमारे एक्सपर्ट ने जाच करके पाया कि फूरी रिपोर्ट फरजी है प्रधानमंत्री तो एक शब्द भी बोलने को तयार नहीं है उसके के बारे में भारत के सुतंता प्राप्ति के इतिहास के बाद ये पहली बार है कि सत्ता रूर्ड दल के लोग सदन नहीं चलने दे रहे हैं पवार साब कह रहे हैं जे पीसी के खिलाफ कि उसमें सत्ता रूर्ड दल के सबसे ज़्यदा सदस्त्य होते हैं प्रिम प्रकाश वो तमाम JPCs भारती जनता पार्टी या जनसंग की मांग पर बनी हैं प्रमुक विपक्षिदल की मांग पर बनी हैं और उस समय भारती जनता पार्टी ने या पवार ने या इन तमाम लोगों ने कभी कोई तर्क नहीं दिया पवार साब खुद UPA की सरकार में थे जब JPCs बनी हैं तब पवार साब ने इसका विरोध नहीं किया है उन्होंने मंत्री मंडल में होते हुए कि हम JPC को नहीं बनने देंगे आप बताईएं ना कि कितनी JPCs बनी हैं जब पवार खुद केंदर में दस साल तक मंत्री थे तो ये जो पूरा का पूरा वितंडा वाद खड़ा किया जा रहा है देश को गुमरा करने के लिए खड़ा किया जा रहा है दूसरी बात आखरी बात क्योंकि टाइम नहीं है चलते नहीं थे वो सेर्टिफिगेट जिस कंप्यूटर पे बने उस समय कंप्यूटर नहीं थे उस तरह के वो जो सेर्टिफिएक्ए ऑगर इंडिवर्सिटी की स्पेलिंग्स गलत लिखी हुई है उसमें जिस आदमी के सिगनेचर हैं उस आदमी की खिलाब बुजरात में क्या कारवाई हुई है ये पब्लिक डॉमेन में हैं आप सोचिए कि अगर प्रधान मंत्री की डिगरी का इतना बड़ा गंभीर सवाल है दो द लोग इस समय एक शायद भारती जनता पार्टी का योद्या से और एक आदमी पार्टी का डिगरी के मामले को लेकर सजा भुगतरा अगर मैं सही हूं तो ये जेल में हैं तो आप जिस प्रजात आंतरिक देश की बात कर रहे हैं कॉंस्ट्यूशन की बात कर रहे हैं उसमें अगर आप डिगरी से डिगरी दिखाने से बच रहे हैं तो भारती जनता पार्टी के लोग उसका बचाओ कर रहे हैं कि डिगरी की क्या जरूरत है अगर डिगरीयों की मांग की जाए तो भारती जनता पार्टी के आदे लोगों की हो सकता डिगरी फरजी निकले तो ये जो डरे हुए लोग हैं, इनके साथ दिक्कत ये है कि ये इस देश को चलने नहीं देना चाहते हैं, इमानशु जी, ये अगर जेपी सी के मान मंजूर कर लें और डिगरी दिखा दें, तो विपक्ष का पूरा अभियान पंक्चर हो जाए, राहूल गांधी के पूरी मान पंक्चर हो जाए, यह क्या दिक्कत है? तो दिक्कत क्या है, श्रवन जी बार बार सवाल उड़ा रहे हैं, अगर आप प्रजातंद्रे के प्रती बरोसा रखते हैं, तो फिर जाके आप ये करते क्यों नहीं है? लेकि महत्वूर्ण बात ये है कि ये क्यों नहीं करते हैं, यहा तवाल नहीं हो रहा है? ऐसे महत्रपूर्ण सवाल जब उठाय जा रहे हैं तब पवार जैसा मजावुआ राजनितिग्य, पवार जैसा अनुववे राजनितिग्य, इन सवालों को खारिच क्यों कर दे रहा है यह साफ तोर पर नहीं दिखता है कि पवार एक नई रहा पर चलने के लिए तैयार हो जुके हैं और वो नई रहा उन्हें भाजबा के नजदीक और बाकी विपक्ष के खिलाफ ले जाती भी दिख रही है देखें पवार सही समय पर अपने पत्ते किस तरीके से खोलेंगे पर अभी जो जलक दिखाए है उसाफ दिखाती है कि पवार ने अब विपक्ष से मूँ मोड़ना शुरू कर दिया है आप सभी मेमनों को बहुत बहुत दन्यवाद इस रोचक राजनितिक चर्चा का हिस्सा बनने के लिए समय है अब आज के शेर का तो हमारा आज का शेर पवार साब को समर्बेद है पवार साब के ध्यान में रखते हुए हम ये शेर कहते हैं कि तू हवा है तो कर ले अपने हवाले मुझको कि तू हवा है तो कर ले अपने हवाले मुझको इससे पहले कि कोई और बहाले मुझको डॉक्टर विश्ण सक्ताना कि हमारा कल की बात कही थी तो अब विपक्ष के उपर है, पवार साब को अपने साथ बहा ले, नहीं तो कोई और उन्हें अपने साथ बहा ले जा रहा है, के साम दिखाई दे रहा है, बहराद, आज की चर्चा में इतना ही, कल फिर मिलेंगा ने विशे के साथ, मुझे दिया, सब्सक्राइब